Hello friends, welcome to study valley. आज हम डिस्कस करेंगे जो nvs का वैकेंसी आया है उसमें tgt म्यूजिक के बारे में सब कुछ डिटेल में डिस्कस करेंगे। और बहुत सारे कैंडिडेट ये पूछ रहे थे कि KVS में वैकेंसी कब देखने को मिलेगा, और जो हमारे एजुकेशन मिनिस्टर हैं धर्मेंद्र प्रधान और नरेंद्र मोदी के बीच में अभी एक दो वीक पहले ही डिस्कस किया जा रहा था कि वैकेंसी के बारे में जो टीचिंग नॉन टीचिंग स्टाफ हैं और जो भी अदर सेंट्रल गवर्नमेंट की वैकेंसी है उसके बारे में उनके बात में बा, उनके बीच में बातचीत हो रहा था। और जो हमारे एजुकेशन मिनिस्टर हैं वो जल्द ही वैकेंसी लाने की बात कर रहे थे ट्वीट में, और दो तीन वीक के अंदर ही आपको जो है वैकेंसी देखने को मिल गया nvs का, और बहुत जल्द आपको जो है KVS में भी वैकेंसी देखने को मिलेगा और किसी भी पल आपको KVS में वैकेंसी देखने को मिल सकता है। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे tgt म्यूजिक का जो डिटेल eligibility criteria क्या है, Syllabus क्या है, एग्जाम पैटर्न किस तरह का होगा और पूरा सिलेक्शन प्रोसेस डिटेल में इस वीडियो में डिस्कस किया जाएगा। साथ ही साथ आप लोगों ने जो कुछ भी डाउट पूछा था कमेंट सेक्शन में, उस सारे डाउट को आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। बहुत सारे कैंडिडेट अपना अपना डाउट कमेंट सेक्शन में पूछते हैं, कुछ लोगों को हम रिप्लाई दे पाते हैं और जिसको भी हम रिप्लाई नहीं दे पाते हैं हम कोशिश करते हैं जो बहुत सारे स्टूडेंट्स का डाउट होता है उसको हम एक वीडियो के जरिए क्लियर करने के लिए। तो इस वीडियो में हमने एक कैंडिडेट का और बहुत सारे कैंडिडेट का इसके रिगार्डिंग कमेंट्स आ रहा था, तो हमने सोचा इसके रिगार्डिंग वीडियो बनाया जाए। सबसे पहले डिस्कस करते हैं eligibility criteria के बारे में। तो tgt म्यूजिक का डिटेल eligibility criteria है, पाँच साल का म्यूजिक का कोर्स किया होना चाहिए किसी भी स्टेट का। आप ग्रेजुएट का कोर्स किए हैं या फिर पोस्ट ग्रेजुएट का कोर्स किए हैं, दोनों वैलिड है जो nvs जो tgt म्यूजिक का है। या फिर आपका बैचलर डिग्री विथ म्यूजिक क्या होना चाहिए किसी भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से, और उसके साथ या फिर अगर ये सब नहीं किया है, दोनों डिग्री आपके पास नहीं है, तो हायर सेकेंडरी और सीनियर सेकेंडरी इन दोनों में से किसी में भी आपका इन नीचे जितने सब्जेक्ट डिस्कस किए गए हैं इनमें से किसी सब्जेक्ट में आपका हायर सेकेंडरी या फिर सीनियर सेकेंडरी का कोर्स किया होना चाहिए। जैसे कि संगीत विशारद एग्जामिनेशन ऑफ गंधर्व, महाविद्यालय मंडल बॉम्बे ऑफ बॉम्बे और भक्तखंड भतखंडे, इस यहाँ पे अगर आपका कोर्स किया हुआ है इस सब्जेक्ट में, आप किसी भी हायर सेकेंडरी या सेकेंड, सीनियर सेकेंडरी का कोर्स किए हैं कहीं पे भी, और इनमें से जो है किसी में से आपका कोर्स किया हुआ है, प्रभाकर का, संगीत प्रभाकर का, संगीत विश्वविद्यालय जो खैरागढ़ है एमपी का, किसी का भी आपका कोर्स किया हुआ है या इसके यहाँ पे, तो आपका वैलिड माना जाएगा। और KVS में आपको बहुत सारे इंस्टीट्यूशन का डाउट रह रहा था कि हम कौन से इस इंस्टीट्यूशन से कोर्स किए हैं और KVS में हम एलिजिबल होंगे या नहीं होंगे। यहाँ पे जितने भी इंस्टीट्यूशन मेंशन किए गए हैं, अगर इनमें से किसी में भी आपका कोर्स किया हुआ है म्यूजिक का कोर्स, तो आप KVS में भी ये सारे इंस्टीट्यूशन वैलिड माने जाते हैं, आप बिल्कुल निश्चिंत रहिए।
अगर मान लीजिए आपका सीनियर सेकेंडरी या फिर हायर सेकेंडरी इनमें से कहीं से भी किया नहीं हुआ है तो आप नीचे देख सकते हैं डिग्री कोर्स या फिर डिप्लोमा कोर्स किया होना चाहिए प्राचीन कला केंद्र चंडीगढ़ से, ठीक है। Sangeet Bhushan with graduation in any discipline, किसी भी डिसिप्लिन में आपका जो है संगीत भूषण का कोर्स किया होना चाहिए ग्रेजुएशन का। Sangeet Nritya Bhushan with graduation in any discipline, ये चंडीगढ़ का इस जो लोकेशन में जो है म्यूजिक का स्कूल, वहाँ वहाँ पे किए जाने वाले ये कोर्सेस है। अगर वहाँ पे भी आप ये सब कोर्स किए हैं तब भी आपको वैलिड माना जाएगा tgt म्यूजिक में, nvs में। संगीत विशारद और संगीत नृत्य विशारद विथ सीनियर सेकेंडरी इंटरमीडिएट तीन साल का जो कोर्स है ये क्या होना चाहिए। इनमें से जितने भी कोर्स मेंशन हैं इनमें से अगर आपने कोई एक भी कोर्स किया है तो आप इस N V S T G T music के लिए बिल्कुल एलिजिबल माने जाएंगे। और यहाँ पे जो डिजायरेबल क्वालिफिकेशन मेंशन किया गया है, वर्किंग नॉलेज हिंदी और इंग्लिश का, आपका एक्सपीरियंस होना चाहिए कहीं पे पढ़ाने का, और कंप्यूटर का जो नॉलेज आपको पूछ रहे हैं, इनमें से किसी का किसी का आपका एक्सपीरियंस नहीं भी है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। और इंटरव्यू में आप जो क्वेश्चन पूछ आपको पूछा जाएगा उसके हिसाब से रिटन और इंटरव्यू के हिसाब से आपका सिलेक्शन होगा। इसका कोई प्रायोरिटी बिल्कुल नहीं नहीं है, ठीक है। इनमें से आपका कोई भी कोर्स होना चाहिए एलिजिबिलिटी के, के लिए। इस इसमें से कोई भी कोर्स आपको ज़रूरी नहीं है, अगर है तो बहुत अच्छी बात है। आपका डिटेल सिलेक्शन प्रोसेस कैसा होगा, सबसे पहले आपका सीबीटी टेस्ट होगा, उसके बाद इंटरव्यू होगा। और आपका जो डाउट था इंटरव्यू में पूरा प्रैक्टिकली म्यूजिक को परफॉर्म करना होता है या नहीं, तो इंटरव्यू में जो है बहुत सारे कैंडिडेट को प्रैक्टिकली म्यूजिक को परफॉर्म करने के लिए बोलते हैं। और म्यूजिक में ये कंपलसरी होता है, लगभग हर एक सेंटर में इंटरव्यू में आपको प्रैक्टिकली म्यूजिक को परफॉर्म करना होता है। वैसे ही दो चार सवाल जवाब से नहीं चलता म्यूजिक के जो tgt में, तो आपको जो है पूरा प्रैक्टिकली सब कुछ शो अप करना होता है वहाँ पे। और सीबीटी सबसे पहले आपका सीबीटी होगा, उसके बाद इंटरव्यू होगा। इंटरव्यू में आपका प्रैक्टिकली सब कुछ शो करना होता है। तो हम डिस्कस कर लेते हैं कि आपका जो टेस्ट होगा, सीबीटी टेस्ट होगा, उसमें कौन से सब्जेक्ट में से कितने क्वेश्चंस आएंगे। तो सबसे पहला चीज़ जो है पाँच छः पार्ट में आपका जो टोटल Syllabus डिवाइड किया हुआ है, और इस छः पार्ट को हम डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। पार्ट ए में जो है जनरल अवेयरनेस, जो कि दस क्वेश्चन आएंगे दस मार्क्स का। रीजनिंग एबिलिटी, रीजनिंग से दस क्वेश्चन आएंगे दस मार्क्स का। जो आईसीटी या फिर कंप्यूटर जो है उससे दस क्वेश्चन आएंगे दस मार्क्स का। टीचिंग एप्टीट्यूड पूछे जाएंगे दस मार्क्स का दस क्वेश्चंस। और आपका डोमेन सब्जेक्ट का जो नॉलेज जो भी है आपका, उस डोमेन सब्जेक्ट का एटी मार्क्स क्वेश्चन पूछा जाएगा। डोमेन सब्जेक्ट टीचिंग आपका जो म्यूजिक का सब्जेक्ट जो है उसमें से एटी मार्क्स का आपका पूछा जाएगा, ठीक है।
और थर्टी मार्क्स का जो है आपका पार्ट फोर है, थर्टी मार्क्स का, इसमें जो है हिंदी, इंग्लिश और जिस भी रीजन में आप अप्लाई करेंगे उसी का रीजनल लैंग्वेज में से टेन मार्क्स हर एक सब्जेक्ट से, यानी कि तीनों सब्जेक्ट को मिला के हिंदी, इंग्लिश और रीजनल लैंग्वेज को मिला के टोटल तीस मार्क्स का तीस क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा। कुल मिलाकर जो है टोटल आपका वन फिफ्टी मार्क्स का एग्ज़ाम होगा tgt म्यूजिक का। और इसमें सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि इस पार्ट में यानी कि पार्ट फोर में आपको फोर्टी परसेंट से ज़्यादा मार्क लाना होगा क्वालिफाई करने के लिए। अगर आप इसमें से हर एक सब्जेक्ट में अच्छे से अच्छा स्कोर किए हैं और पार्ट फोर में अगर फोर्टी परसेंट मार्क नहीं ला पाए आप तो आपको एलिजिबल नहीं माना जाएगा। मान लीजिए आपका ये जो वन वन ट्वेंटी के मार्क्स का पार्ट है, पार्ट वन से लेके पार्ट फाइव तक, यहाँ पे अगर अगर आप वन ट्वेंटी से वन ट्वेंटी पूरा फुल स्कोर करते हैं, लेकिन यहाँ का जो लैंग्वेज सब्जेक्ट तीन तीन लैंग्वेज सब्जेक्ट है, इसमें अगर आप फोर्टी परसेंट स्कोर नहीं कर पाते हैं तो आपका जो है डिस्क्वालीफाई माना जाएगा, आपको इंटरव्यू राउंड में जाने नहीं दिया जाएगा। ठीक है, तो आशा करते हैं हम आपको जो कुछ भी है इसको डिटेल में समझ में आ गया होगा। पूरा टाइम जो होगा आपका तीन घंटे का टाइम होगा। और एक चीज़, जो भी पीएच कैंडिडेट हैं उनको एक्स्ट्रा टाइम भी मिलता है nvs में, आपको और भी ज़्यादा टाइम मिलेगा एग्जाम को अटेंड करने के लिए। ठीक है, कहीं पे और भी कुछ डाउट हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ। और एज रिलैक्सेशन की हम बात करें तो एज रिलैक्सेशन जो है एससी कैंडिडेट जो भी हैं उनका एज रिलैक्सेशन फाइव ईयर मिलेगा। पहले हमने डिस्कस किया था कि एज जो है थर्टी फाइव, जो सबसे अपर एज लिमिट थर्टी फाइव है tgt के लिए nvs में, तो आपको और भी पाँच साल एक्स्ट्रा मिलेगा S C S T candidates को। ओबीसी कैंडिडेट को तीन साल एक्स्ट्रा मिलेगा यानी कि थर्टी फाइव, और उसमें फिर तीन साल एक्स्ट्रा आपको मिलेगा। जो भी वुमेन कैंडिडेट हैं उनको टेन इयर्स एक्स्ट्रा मिलेगा, चाहे वो S C S T O B C general किसी भी कैटेगरी से हैं, उनको दस साल का एज रिलैक्सेशन मिलेगा, यानी कि थर्टी फाइव प्लस टेन का आपको एज रिलैक्सेशन मिलेगा। और जो भी nvs में पहले से काम कर रहे हैं उनको कोई एज लिमिट नहीं है, वो कि, किसी भी एज तक अप्लाई कर सकते हैं, सिक्सटी तक, फिफ्टी फाइव से सिक्सटी एज तक आप अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, जो भी कैंडिडेट जो तीन साल कंटिन्यूस सर्विस किए हैं सेंट्रल गवर्नमेंट में, तो उनका जो है पाँच साल का एज रिलैक्सेशन मिलेगा। nvs में अगर आप पहले से हैं तो आपको कोई एज बार नहीं है। अगर आप सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉई हैं तो आपको पाँच साल एक्स्ट्रा मिलेगा। और जो भी डिसेबिलिटीज कैंडिडेट हैं, जो फिजिकली हैंडीकैप कैंडिडेट हैं, S C S T handicapped जो कैंडिडेट को उनको पंद्रह साल का relaxation, O B C handicapped students को तेरह साल का और जनरल हैंडीकैप्ड स्टूडेंट्स को दस साल का एज रिलैक्सेशन मिलेगा। ठीक है, और जो जम्मू कश्मीर में जो कश्मीरी पंडितों का जो हुआ था उन्नीस सौ अस्सी से उन्नीस सौ नाइनटीन एटी नाइन के बीच में जो हुआ था हादसा, उसमें पीड़ित लोगों को पाँच साल का एज रिलैक्सेशन मिलता है। ठीक है, उसके बाद हम डिस्कस कर लेते हैं। इसके बाद आपका जो डाउट था, बहुत सारे कैंडिडेट ने ये पूछा था कि अगर हम देते हैं इंटरव्यू में जाते हैं तो क्या हमको प्रैक्टिकली सब कुछ वहाँ पे गाना या फिर म्यूजिक चलाना चलाने के लिए प्रैक्टिकली बोलेंगे क्या, ये सब आपका डाउट था। तो मेरा जवाब है येस, वहाँ पे प्रैक्टिकली आपको सारा म्यूजिक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट प्ले करके आपको म्यूजिक परफॉर्म करना होता है इंटरव्यू में। और रिटन एग्जाम का आपको सब कुछ समझ में आया ही होगा। और कहीं पे कुछ डाउट या फिर डिमांड रहा हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, हम कोशिश करेंगे आपका डाउट को क्लियर करने के लिए। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में। Thank you.